नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम आशीष है। आज हम चर्चा करेंगे Modern History पार्ट सेकंड, जिसमें टोटल 20 क्वेश्चन है। ये 20 क्वेश्चन प्रीवियस ईयर एग्जामिनेशन में पूछे हुए क्वेश्चन हैं। इस पर हम आज पूरी तरह से चर्चा करेंगे। इससे पहले आपको बता दें कि Modern History Part-1 का वीडियो देखने के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, आप वहां से वीडियो देख सकते हैं। साथ ही आपको पार्ट 10 तक यानी कि भाग 10 तक पॉलिटी और कॉन्स्टिट्यूशन यानी कि संविधान से संबंधित क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे, यानी कि 200 क्वेश्चन आपको पॉलिटी से पॉलिटी से संबंधित मिल जाएंगे। आप वहां से भी वीडियो देख सकते हैं, इसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप वहां से देख सकते हैं। चलिए हम आज का पहला प्रश्न देखेंगे। इससे पहले आपको बता दें कि यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बगल में बेल आइकन बनी होगी, आप उसको दबा लीजिए ताकि आपको नए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले प्राप्त हो और वीडियो को सबसे पहले आप देख सकें। वीडियो को अंत तक जरूर देखें और अच्छा लगे तो लाइक भी कर दीजिएगा। चलिए आज का हम पहला प्रश्न देखते हैं। पहला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। रॉबर्ट क्लाइव बंगाल के प्रथम गवर्नर जनरल थे। William Bentinck भारत के प्रथम गवर्नर जनरल थे। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या से सही है या है? केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, ना तो एक ना तो दो दोनों। तो यहाँ आपको बता दें कथन एक में क्या कहा है कि रॉबर्ट क्लाइव बंगाल के प्रथम गवर्नर जनरल हैं। यह आपका कथन बिल्कुल गलत हो जाएगा। क्यों गलत हो जाएगा बताते हैं आपको। देखिए 1773 में एक आया था रेगुलेटिंग एक्ट, ठीक है। 1773 में क्या आया था? रेगुलेटिंग एक्ट आया था। इस एक्ट के तहत इस एक्ट के तहत अध्यक्ष को गवर्नर जनरल का पद नाम दिया गया, ठीक है। तो इसलिए उस समय 1774 ईस्वी में 1774 ईस्वी में Warren Hastings, कौन? Warren Hastings को, ठीक है, वो नाम भी लिख देते हैं, Warren Hastings को बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल नियुक्त किया गया। यानी कि ये कथन बिल्कुल गलत हो जाएगा। यहाँ रॉबर्ट क्लाइव है, यहाँ पर कौन होना चाहिए? Warren Hastings होना चाहिए। दूसरा कथन है, देखिए दूसरा है William Bentinck भारत का प्रथम गवर्नर जनरल थे। यहाँ पर आपको बता दें कि ये बात बिल्कुल सही है, William Bentinck भारत के प्रथम गवर्नर जनरल थे। इसलिए हमारा पहला कथन तो गलत हो गया, दूसरा कथन सही है, इसलिए हमारा बी ऑप्शन सही हो जाएगा, केवल दो। ठीक, चलिए देखिए दूसरा क्वेश्चन है, सुरक्षा प्रकोष्ठ की नीति संबंधित है। Warren Hastings से, लॉर्ड डलहौजी से, हेनरी लॉरेंस से, लॉर्ड हेस्टिंग से। यहाँ पर आपका ए ऑप्शन सही हो जाएगा, Warren Hastings से। ठीक है, यहाँ पर आपको ध्यान रखना है, Warren Hastings आंसर सही हो जाएगा। देखिए, सुरक्षा प्रकोष्ठ या घेरे की नीति से Warren Hastings तथा बेलेजली संबंधित थे। ठीक है, Warren Hastings और बेलेजली संबंधित थे। देखिए, Warren Hastings ने मैसूर तथा मराठों के साथ युद्ध और अन्य भारतीय रियासतों के साथ बराबरी की पदवी प्राप्त करने की भावना से किया था। इस समय कंपनी ने अपने राज्य के चारों ओर बफर स्टेट बनाने का प्रयत्न किया था। ठीक, इनका उद्देश्य क्या था? इनका उद्देश्य केवल अपने राज्य की रक्षा करना था, अथवा हम यह भी कह सकते हैं कि अपने पड़ोसी राज्यों की सीमाओं की रक्षा करो ताकि अपनी सीमाएँ खुद सुरक्षित रहे। तो उस समय जो भय था वो भय किससे था? वो अफगानों से और मराठों से था। तो इसलिए कंपनी ने अवध की रक्षा व्यवस्था के कार्य को इस शर्त पर संभाला कि अवध का नवाब उस व्यय का बोझ उठाए और इस प्रकार अवध की रक्षा ही बंगाल की रक्षा थी। तो वेलेजली के आने से कंपनी के भारतीय रियासतों के साथ संबंधों में परिवर्तन आया। तो वेलेजली का उद्देश्य भारतीय रियासतों को अपनी रक्षा हेतु कंपनी पर निर्भर करने पर बाध्य करना था। अब क्या हुआ, ऐसे में उसने भारतीय रियासतों को अंग्रेजी राजनीतिक शक्ति के और सैनिक रक्षा के घेरे में लाने का प्रयत्न किया गया, जिसे घेरे की नीति या सुरक्षा प्रकोष्ठ कहा जाता है। तो इसलिए हमारा ए ऑप्शन, ए ऑप्शन सही हो जाएगा, Warren Hastings. अगर वहाँ यहाँ पर वेलेजली भी होगा तो वेलेजली भी सही हो जाएगा, और दोनों अगर हो Warren Hastings और वेलेजली तो ए Warren Hastings और वेलेजली दोनों सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए देखिए अगला क्वेश्चन है, किस गवर्नर जनरल पर महाभियोग का मुकदमा चलाया गया था? तो यहाँ Warren Hastings, Lord Clive, Lord Cornwallis, Lord Wellesley. यहाँ पर आपका ए ऑप्शन सही हो जाएगा, Warren Hastings. ठीक है, देखिए Warren Hastings की अन्यायपूर्ण तथा निरंकुश कार्यों के कारण उस पर महाभियोग का मुकदमा चलाया गया। फिर से आपको बता रहा हूँ कि Warren Hastings के अन्यायपूर्ण और निरंकुश कार्यों के कारण उस पर महाभियोग का मुकदमा चलाया गया, जो 1788 से 1795 तक चलता रहा। लेकिन ब्रिटिश संसद ने उसकी सेवा को देखते हुए उसे सभी दोषों से मुक्त कर दिया। ठीक है, जो ब्रिटिश संसद थी उनकी जो सेवा थी, उनकी सेवा देखते हुए सभी दोषों को मुक्त कर दिया और यह भी कहा कि Warren Hastings ने यह सब कुछ साम्राज्य के हित के लिए किया, ना कि अपने लिए। तो Warren Hastings पर लगे महाभियोग के बारे में विद्वानों ने विभिन्न प्रकार के मत हैं। जैसे बी ए स्मिथ का निर्णय बहुत मान्य है, उन्होंने कहा है कि उसके थोड़े से दोष जहाँ तक वे वास्तव में दोष थे उस राजनीतिक के दोष थे जिस पर सहसा ही संकट आ पड़ा हो और जिस पर इतनी कठिन उलझने आ पड़ी हों कि कभी-कभी मानवीय समझ में भूल चूक हो जानी आवश्यक थी। तो यहाँ पर आपको बता दें कि जो महाभियोग का जनरल मुकदमा चलाया गया था वो Warren Hastings पर चलाया गया था, इसलिए ए ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए चौथा है, भारत में न्यायिक संगठन की स्थापना किसने की थी? Lord Mayo, Lord Cornwallis, Lord Attlee, Lord Curzon. तो यहाँ आपको बता दें यहाँ पर बी ऑप्शन सही हो जाएगा, lord Cornwallis. ठीक है, देखिए दीवानी और फौजदारी, ठीक है ध्यान रखिएगा, दीवानी और फौजदारी, फौजदारी, दीवानी और फौजदारी न्यायालय के श्रेणीबद्ध संगठन के लिए या श्रेणीबद्ध संगठन के जरिए न्याय प्रदान करने की एक नई व्यवस्था की नींव अंग्रेज यानी कि lord Cornwallis ने की थी। तो ये अगर देखा जाए तो इसकी जो शुरुआत हुई थी वो Warren Hastings ने आरंभ किया था, मगर जो कॉर्नवालिस थे उस समय इसको काफ़ी सुदृढ़ किया था। ठीक है, अगर इसकी शुरुआत कौन किया था? Warren Hastings के समय आरंभ किया गया था और कॉर्नवालिस ने इसे काफ़ी सुदृढ़ बनाया, इसलिए यहाँ पर बी आप, बी ऑप्शन सही हो जाएगा, Lord Cornwallis. Warren Hastings option में है ही नहीं तो lord Cornwallis ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, lord Cornwallis की कब्र कहाँ स्थित है? गाजीपुर, गाजियाबाद, बलिया, गोरखपुर। तो यहाँ पर ए ऑप्शन सही हो जाएगा, गाजीपुर। ठीक है, देखो lord Cornwallis 1786, ठीक है, 1786 से 1793, 1793 एवं 30 जुलाई 1805, ठीक है, 30 जुलाई 1805 से 5 अक्टूबर 1805 तक, यहाँ पर 5 अक्टूबर 1805 तक बंगाल का गवर्नर जनरल रहा। इसे भारत में इस्तिमरारी या अस्थायी बंदोबस्त, न्यायिक संहिता तथा भारतीय लोक सेवा के प्रवर्तक के रूप में जाना जाता है। इनकी मृत्यु जो हुई थी वो पाँच अक्टूबर, 5 अक्टूबर 1805 को गाजीपुर उत्तर प्रदेश में हुई थी और यहीं पर इनकी कब्र है, इसलिए हमारा ए ऑप्शन से जाएगा गाजीपुर। अगला देखिए छठा है, लॉर्ड वेलेजली द्वारा लागू की गई सहायक संधि व्यवस्था के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन लागू नहीं होता है? यहाँ पर ध्यान रखिएगा, नहीं होता है पूछ रहा है। ठीक है, पहला ऑप्शन है दूसरों के खर्च पर एक बड़ी सेना बनाए रखना, दूसरा ऑप्शन है भारत को नेपोलियन के खतरे से सुरक्षित करना, तीसरा है कंपनी के लिए एक नियत आय का प्रबंध करना और चौथा ऑप्शन है भारतीय रियासतों के ऊपर ब्रिटिश सर्वोच्च स्थापित करना। तो आपको बता दें कि दूसरों के खर्च पर बड़ी एक बड़ी सेना बनाए रखना, ये ऑप्शन आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। देखिए लॉर्ड वेलेजली जो सहायक संधि व्यवस्था था ये ऑप्शन सही था। दूसरा है भारत को नेपोलियन के खतरे से सुरक्षित करना, ये भी सही था। कंपनी के लिए एक नियत आय का प्रबंध करना, इस व्यवस्था से कोई संबंध नहीं था, इसलिए ये गलत हो जाएगा। तीसरा चौथा है भारतीय रियासतों के ऊपर सर्वोच्च, भारतीय रियासतों के ऊपर ब्रिटिश सर्वोच्च स्थापित करना ए भी सही है, यानी कि ए बी और डी सही है और ये गलत कथन है। तो यहाँ यहाँ पे गलत पूछा है कि लागू नहीं होता है, तो सी ऑप्शन बिल्कुल लागू नहीं होता, इसलिए हमारा सी ऑप्शन सही हो जाएगा। कंपनी के लिए एक नियत आय का प्रबंध करना। देखिए, लॉर्ड वेलेजली ने भारतीय राज्यों को अंग्रेजी राजनैतिक परिधि में लाने के लिए सहायक संधि प्रणाली का प्रयोग किया था। उस समय फ्रांस के विरुद्ध यूरोपीय शक्तियों का बना हुआ मोर्चा छिन्न भिन्न हो चुका था। तो नेपोलियन मिस्र सीरिया को विजित कर चुका था। जो नेपोलियन था वो मिस्र और सीरिया को क्या करता जीत चुका था और गंभीरतापूर्वक भारत पर आक्रमण करने की सोच ही रहा था। ऐसी परिस्थिति में वेलेजली ने भारत में सहायक संधि प्रणाली का प्रयोग किया, जिससे अंग्रेजी सत्ता की श्रेष्ठता स्थापित हो गई और नेपोलियन का भय भी टल गया। तो सहायक संधि में एक शर्त यह भी थी कि संधि को स्वीकार करने वाली रियासत कंपनी को एक सेना रखेगा जिसका सारा खर्च राज्य को देना होगा। इस सेना को चलाने का अधिकार केवल कंपनी को होगा। सहायक संधि को स्वीकार करने वाला राज्य किसी भी यूरोपीय या अंग्रेजों के दुश्मनों की सहायता नहीं करेगा और उनसे किसी भी व्यक्ति को नौकरी नहीं देगा। दोस्तों, आपको बता दें कि अगर आपको Modern History से संबंधित आपको लेक्चर सुनना है, ये देखना है, वीडियो देखना है, तो इसका आपको वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, आप वहां से भी Modern History से संबंधित लेक्चर को देख सकते हैं। ठीक है, चलिए सातवां देख लीजिए। लॉर्ड वेलेजली की सहायक संधि को स्वीकार करने वाला पहला मराठा सरदार था। ठीक है, पहला मराठा सरदार था। पेशवा बाजीराव द्वितीय, रघुजी भोसले, दौलत राव सिंधिया, उपयुक्त में से कोई नहीं। यहाँ पर ए ऑप्शन से हो जाएगा पेशवा बाजीराव द्वितीय। ये पहला मराठा सरदार था जिसने सहायक संधि को स्वीकार किया था। देखो, दौलत राव सिंधिया और जसवंत होलकर दोनों पूना में अपने को सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शित करना चाहते थे। कौन कौन? दौलत राव सिंधिया और जसवंत होलकर। ठीक है, बाजीराव द्वितीय सिंधिया का साथ दे रहा था। उसने 1801 ईस्वी में जसवंत के भाई को, कब? 1801 ईस्वी में जसवंत के भाई की हत्या कर दी, जिसके परिणाम स्वरूप जसवंत होलकर की सेना ने जसवंत होलकर की सेना ने पूना पर आक्रमण कर पेशवा और सिंधिया की संयुक्त सेना को हरा दिया। तो बाजीराव द्वितीय ने भागकर बासीन में शरण ली। कहां पर? बासीन में शरण ली। यार याद रखना, बासीन में शरण ली। ठीक है, तो बासीन में जब शरण ली और 31 दिसंबर 1802 को अंग्रेजों से बासीन की संधि कर ली, यानी कि 31 अक्टूबर दो, इकतीस, इकतीस अक्टूबर 1802 ईस्वी में बासीन, बासीन की संधि कर ली। बासीन की संधि किसकी किसके बीच हुई? अंग्रेजों और पेशवा बाजीराव द्वितीय के मध्य हुई थी। और संधि के अनुसार पेशवा बाजीराव द्वितीय ने अंग्रेजों की संरक्षता स्वीकार कर ली। तो यह संधि मराठों द्वारा अंग्रेजों के साथ की गई प्रथम सहायक संधि थी, इसलिए यहाँ पर ए ऑप्शन से हो जाएगा पेशवा बाजीराव द्वितीय।
अगला क्वेश्चन देखिए, निम्न में से सहायक संधि स्वीकार नहीं की, यहाँ ध्यान रखना है नहीं की थी। तो हैदराबाद के निजाम ने, इंदौर के होलकर राज ने, जोधपुर के राजपूत राज ने, मैसूर के शासक ने। तो यहाँ पर आपको बता दें बी ऑप्शन से हो जाएगा इंदौर के होलकर राज ने। इंदौर के होलकर राज ने सहायक संधि स्वीकार नहीं की थी। देखिए लॉर्ड वेलेजली सत्रह सौ अट्ठानवे से 1805 तक इनका कार्यकाल था, ठीक है। लॉर्ड वेलेजली का जो कार्यकाल था सत्रह सौ अट्ठानवे से अठारह सौ पाँच ईस्वी तक था। भारतीय राज्यों को अंग्रेजी राजनीति के परिधि में लाने के लिए सहायक संधि का प्रयोग किया था। तो ऐसे में इंदौर के होलकर, इंदौर के होलकर राज्य ने सहायक संधि स्वीकार नहीं की थी। अब वेलेजली की सहायक संधि स्वीकार करने वाले राज्य जैसे हैदराबाद के निजाम ने किया था, तो कब किया था? ये करीब सत्रह सौ अट्ठानवे से अठारह सौ ईस्वी तक, ध्यान रखना है सत्रह सौ अट्ठानवे से अठारह सौ ईस्वी तक, सत्रह सौ अट्ठानवे ही माना जाता है। मैसूर सत्रह सौ निन्यानवे में किया था, ठीक है, मैसूर सत्रह सौ निन्यानवे। और भी राज्य हैं जैसे तंजौर है, तंजौर भी सत्रह सौ निन्यानवे, अवध है अठारह सौ एक में हुआ था, पेशवा अठारह सौ दो में हुआ था, जो अभी पिछले क्वेश्चन बासिन की संधि बताई थी, तो पेशवा भी अठारह सौ दो ईस्वी में हुआ था। बरार के भोसले यानी कि बरार भोसले भी अठारह सौ तीन में हुआ था। सिंधिया आपका अठारह सौ चार में, जोधपुर हुआ, जयपुर, मंचेरी, बूंदी, भरतपुर, ये भी सभी क्या हुए, सहायक संधि स्वीकार कर लिए थे। तो यहाँ पर हमारा जो भी ऑप्शन, जो भी आंसर हो जाएगा वो बी होगा, इंदौर के होलकर राज ने सहायक संधि स्वीकार नहीं की थी। अगला क्वेश्चन देखिए, आंग्ल नेपाल युद्ध किसके शासनकाल में हुआ था? Lord Cornwallis, Lord Hastings, Lord Wellesley, Warren Hastings. यहाँ पर बी ऑप्शन से हो जाएगा लॉर्ड हेस्टिंग्स, ठीक है। तो लॉर्ड हेस्टिंग्स, देखिए आंग्ल नेपाल युद्ध जो हुआ था वो अठारह सौ चौदह से अठारह सौ चौदह से अठारह सौ सोलह ईस्वी के बीच हुआ था। तो लॉर्ड हेस्टिंग्स के गवर्नर जनरल काल जो इनका कार्यकाल था वो अठारह सौ तेरह से लेकर अठारह सौ तेईस तक था। तो और 1815 ईस्वी में सुगौली की संधि से समाप्त कर दिया गया, यानी कि जो ये युद्ध हुआ था 1815 में सुगौली की संधि से समाप्त हो गया। तो सुगौली की जो संधि हुई थी वह 2 दिसंबर 1815 ईस्वी को थी, जिसका अनुमोदन 4 मार्च 1816 को किया गया। यहाँ पर बी ऑप्शन से हो जाएगा लॉर्ड हेस्टिंग्स। अगला देखिए दसवां है, सती प्रथा पर पाबंदी किसने लगाई? Warren Hastings, Lord Curzon, William Bentinck, Lord Canning. यहाँ पर आपका सी ऑप्शन से हो जाएगा William Bentinck. राजा राम मोहन राय जैसे प्रबुद्ध भारतीय सुधारकों ने William Bentinck को इस प्रथा को अवैध घोषित करने की प्रेरणा दी। बहुत से समकालीन प्रगतिशील समाचार पत्रों ने इनका समर्थन किया और William Bentinck ने कानून बनाकर सती प्रथा को पूरी तरह प्रतिबंधित कर दिया। दिसंबर अठारह सौ उनतीस में, कब? अठारह सौ उनतीस ईस्वी में दिसंबर अठारह सौ उनतीस ईस्वी के नियम सत्रह, ठीक है, जो नियम था, रूल्स नियम सत्रह के द्वारा विधाओं, विधवाओं को जलाना अवैध अवैध घोषित कर दिया। आरंभ में यह कानून केवल बंगाल प्रेसिडेंसी में लागू हुआ था, जो कि बाद में अठारह सौ तीन, अठारह सौ तीस ईस्वी में यह नियम बम्बई और मद्रास प्रेसिडेंसी में भी लागू हो गया। तो यहाँ पर सी ऑप्शन से हो जाएगा William Bentinck. अगला देखिए, लॉर्ड डलहौजी द्वारा अवध का अंग्रेजी राज्य में विलय निम्न में से किस रीति से हुआ था? अपहरण की नीति द्वारा, युद्ध द्वारा, सहायक संधि द्वारा या कुप्रशासन के कारण। यहाँ पर डी ऑप्शन सही हो जाएगा, कुप्रशासन के कारण। ठीक है, देखो लॉर्ड डलहौजी का कार्यकाल कब था? वो 1848 से 1856 तक था। ठीक है, 1848 से 1856 ईस्वी तक था। तो अवध के नवाब उस समय वाजिद अली शाह पर कुशासन का आरोप लगाया गया और 13 फरवरी 1856 को, कब? 13 फरवरी को, 13 फरवरी 1856 ईस्वी को, ठीक है, उसका अंग्रेजी राज्य में विलय कर लिया गया। तो उस समय जो अवध का नवाब था, अवध का नवाब वाजिद अली शाह था। वाजिद अली शाह पर कुशासन का आरोप लगाया गया और कुशासन का आरोप लगाकर ही 13 फरवरी 1856 ईस्वी को अवध अंग्रेजी राज्य में मिला गया, मिला लिया गया। तो अवध के अलावा डलहौजी के व्यक्तिगत सिद्धांत के अंतर्गत भी कुछ ऐसे प्रदेश हैं जिसका विलय किया गया था, जैसे सतारा का हो गया, तो सतारा का विलय हुआ था वो 1848 हुआ था। ठीक है, ये, ये तो लॉर्ड डलहौजी द्वारा अवध का अंग्रेजी सब जो यानी कि जो कुशासन का आरोप लगाने के बाद कर लिया था, लेकिन इसके साथ साथ ही एक डलहौजी की व्यक्तिगत सिद्धांत के अंतर्गत और भी किए गए थे। ये व्यक्तिगत सिद्धांत के अंतर्गत किए गए थे, जिसमें सतारा है वो 1848 में, जैतपुर और संबलपुर है 1849 में, बघात 1850, उदयपुर 1852, झांसी 1853, नागपुर 1854 और करेली, करौली 1855 ईस्वी। दोस्तों आपको फिर से बता देते हैं कि आपको इस यानी कि इसका वीडियो खास करके लॉर्ड डलहौजी का व्यक्तिगत सिद्धांत पे जो वीडियो बनाया हुआ है, आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक वहाँ पे दिया गया है, आप वहाँ से वीडियो को देख सकते हैं। वीडियो काफ़ी छोटा है और अच्छा है, पूरी तरह से उसमें कवर, कवर किया गया है और वीडियो बहुत अच्छा लगेगा आपको, आप वहाँ से वीडियो देख सकते हैं। ठीक है, चलिए हम अगले क्वेश्चन तरफ बढ़ेंगे। भारत में ब्रिटिश शासन के दौरान निम्नलिखित राजसी राज्यों के विलय पर, विलय क्रम पर विचार कीजिए। झांसी, संबलपुर, सतारा, 1 2 3, 1 3 2, 2 3 2 1, 3 1 2। देखिए आपको इससे पहले हमने जो क्वेश्चन बताया था उसमें भी आपको जो विलय संबंधित है आपको बताया था। जैसे आपको बताया था सतारा, सतारा अंग्रेजी राज में कब विलय हुआ था, तो ये 1848 में हुआ था। ठीक है, 1848 में हुआ था, ध्यान रखिएगा 1848 में सतारा का विलय हुआ था। अब संबलपुर कब विलय हुआ था? संबलपुर का विलय अठारह सौ उनचास में हुआ था। कब हुआ था? अठारह सौ उनचास को। और जो झांसी था इसका विलय अठारह सौ तिरपन में हुआ था। ठीक है, अट्ठारह सौ तिरपन में। तो दोस्तों आप ही लोग बता दीजिए कौन सा इसमें ऑप्शन सही हो जाएगा। यहाँ पर एक दो तीन है, एक तीन दो, तीन दो एक, तीन एक दो है। यहाँ पर तीन दो एक ऑप्शन सही हो जाएगा, यानी कि सी ऑप्शन सही हो जाएगा, तीन दो एक। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन अवध का ब्रिटिश रेजिडेंट था जब अवध का ब्रिटिश साम्राज्य में विलय हुआ था? तो आपको पता है कि अट्ठारह सौ छप्पन ईस्वी में अवध का विलय हुआ था और वे किस वजह से हुआ था? कुशासन के आरोप के कारण हुआ था। तो उस समय यानी कि यहाँ पे उस समय ब्रिटिश साम्राज्य मतलब उस समय ब्रिटिश का ब्रिटिश रेजिडेंट कौन था अवध का? तो यहाँ पर ऑप्शन है जेम्स आउट्रम है, डब्ल्यू एच स्लीमैन है, बिशप आर हेवर है, जनरल लो है। तो यहाँ पर आपका ए ऑप्शन से हो जाएगा जेम्स आउट्रम है। ठीक है, देखिए अट्ठारह सौ चौवन में स्लीमैन के स्थान पर यानी कि इस व्यक्ति के स्थान पर जेम्स आउट्रम को अवध का ब्रिटिश रेजिडेंट बनाया गया था। उसने कहा था कि अवध का प्रशासन बहुत दूषित है। किसने कहा था? जेम्स आउट्रम। तथा जनता की अवस्था बहुत शोचनीय है। तो आउट्रम की रिपोर्ट को ही फरवरी अठारह सौ छप्पन में अवध के अधिग्रहण का आधार बनाया गया था। तो अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय लखनऊ में ब्रिटिश रेजिडेंट हेनरी लॉरेंस था, जो विद्रोहियों को हाथ मारा गया था। तो आपको फिर से बता देते हैं कि जेम्स आउट्रम की रिपोर्ट के आधार पर ही कुशासन का आरोप लगाकर अवध को ब्रिटिश साम्राज्य में मिला गया था। ठीक, तो इसलिए हमारा ए ऑप्शन सही हो जाएगा जेम्स आउट्रम। अगला देखिए चौदहवां है, विधवा पुनर्वा पुनर्विवाह अधिनियम किसके शासन में क्रियान्वित किया गया था? यहाँ पर आपके शासक है Lord Dalhousie, Lord Canning, Sir Henry Hardinge, Lord Lawrence. तो यहाँ पर आपका बी ऑप्शन सही हो जाएगा लॉर्ड कैनिंग। ठीक है, लॉर्ड कैनिंग, यहाँ पर बी ऑप्शन सही हो जाएगा लॉर्ड कैनिंग। ठीक, देखिए ईश्वरचंद्र विद्यासागर के बहुत ईश्वरचंद्र विद्यासागर ने बहुत प्रयास किया था। उनकी अथक प्रयासों के फलस्वरूप ही लॉर्ड कैनिंग के समय विधवा पुनर्विवाह अधिनियम अठारह सौ छप्पन, ठीक है, विधवा पुनर्विवाह अधिनियम अठारह सौ छप्पन पारित हुआ। इस अधिनियम के नियम पंद्रह, ये भी याद रखिएगा, ध्यान रखिएगा, नियम पंद्रह के तहत, ठीक है, नियम पंद्रह के तहत विधवा विवाह को वैध मान लिया गया और उस विवाह से उत्पन्न हुए बालक भी वैध घोषित कर दिए गए। तो उस समय यानी कि विधवा पुनर्विवाह अधिनियम जब पारित हुआ था अठारह सौ छप्पन में, उस समय कौन शासक था, यानी कि कौन किसके जनरल पद जनरल गवर्नर था? तो उस समय जनरल गवर्नर लॉर्ड कैनिंग था। तो इसलिए लॉर्ड कैनिंग के शासन में यह क्रियान्वित हुआ था।
अगला देखिए, पब्लिक वर्क्स डिपार्टमेंट को 1845-1855 के दौरान स्वरूप देने वाले थे Lord Dalhousie, Lord Cornwallis, George Auckland, Warren Hastings. यहाँ पर आपको फिर से बता रहे हैं आपका आंसर लॉर्ड डलहौजी होगा। ठीक है, लॉर्ड डलहौजी ए ऑप्शन से हो जाएगा। देखिए डलहौजी से पूर्व, डलहौजी से पहले सार्वजनिक निर्माण का कार्य एक सैनिक बोर्ड पर था। तो इसके कार्यकाल में पहली बार एक अलग सार्वजनिक निर्माण विभाग बनाया गया और सार्वजनिक उपयोग के कार्य के लिए बहुत सा धन व्यय किया जाने लगा। तो इसलिए हमारा ए ऑप्शन सही हो जाएगा, लॉर्ड डलहौजी। अगला देखिए सोलहवां है, एक नवंबर अठारह सौ अट्ठावन को महारानी विक्टोरिया का घोषणा पत्र इलाहाबाद में पढ़कर सुनाया था। लॉर्ड William Bentinck ने, लॉर्ड कैनिंग ने, लॉर्ड बर्नहम ने, सर हरकोर्ट बटलर ने। यहाँ पर बी ऑप्शन से जाएगा, लॉर्ड कैनिंग ने। अठारह सौ सत्तावन की महान क्रांति का सबसे सफलतापूर्वक परिणाम था महारानी की उद्घोषणा। यह उद्घोषणा एक नवंबर अठारह सौ अट्ठावन को इलाहाबाद में हुए दरबार में भारत के प्रथम वायसराय लॉर्ड कैनिंग ने पढ़कर सुनाया था। अगला देखिए सत्रहवां है, निम्नलिखित में से किस गवर्नर जनरल ने भारत में दास प्रथा को समाप्त किया था? Lord Cornwallis, Lord Ellenborough, Lord William Bentinck ने, सर जॉन शोर ने। यहाँ पर बी ऑप्शन से जाएगा लॉर्ड एलनबरो ने। अठारह सौ तिरालीस ईस्वी में, कब? अठारह सौ तिरालीस ईस्वी में नियम यानी कि एक्ट फाइव के द्वारा भारत में तत्कालीन गवर्नर जनरल रहे लॉर्ड एलनबरो ने दास प्रथा का उन्मूलन किया था। लॉर्ड एलनबरो का कार्यकाल 1842 से 1844 ईस्वी तक। अगला देखिए अठारहवां है, निम्नलिखित में से किसने राजपूताना की देसी रियासतों के साथ वर्ष 1817-18 के अधीनस्थ संधि की बातचीत की थी? David Ochterlony, Charles Metcalfe, Arthur Wellesley, John George. यहाँ पर बी ऑप्शन सही हो जाएगा, चार्ल्स मेटकाफ। राजपूताना की रियासतों के साथ 1817 से 1818 की अधीनस्थ संधि की वार्ता चार्ल्स मेटकाफ ने की थी। लॉर्ड हेस्टिंग्स ने राजपूताना पर ब्रिटिश सर्वोच्चता, मराठों और पिंडारियों के प्रति राजपूतानों की तटस्थता सुनिश्चित करने के लिए दिल्ली के तत्कालीन रेजिडेंट चार्ल्स मेटकाफ को वार्ताकार बनाया था। तो इसलिए बी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? लॉर्ड कॉर्नवालिस अस्थायी बंदोबस्त, लॉर्ड वेलेजली सहायक संधि प्रणाली, जान सर जॉन शोर आंग्ल नेपाल युद्ध, लॉर्ड हेस्टिंग्स तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध। यहाँ पर आपको बता दें कि जो सर जॉन शोर हैं उनके समय में आंग्ल नेपाल युद्ध नहीं हुआ था और आंग्ल नेपाल युद्ध जो हुआ था वो लॉर्ड हेस्टिंग्स के समय हुआ था। तो लॉर्ड हेस्टिंग्स के समय में यह आंग्ल नेपाल युद्ध हुआ था, यानी कि यही सुमेलित नहीं है, यानी कि तीसरा सुमेलित नहीं है, बाकी सभी सही हैं। यानी कि lord Cornwallis के समय यानी कि काल में अस्थायी बंदोबस्त प्रणाली लागू की गई थी, लॉर्ड वेलेजली के समय में सहायक संधि प्रणाली और लॉर्ड हेस्टिंग्स के समय तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध हुआ था और लॉर्ड हेस्टिंग्स के ही समय आंग्ल नेपाल युद्ध हुआ था। ठीक, इसलिए हमारा जो ऑप्शन है वो तीसरा यानी कि सी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए, बीसवां आज का लास्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? देखिए, लॉर्ड डलहौजी अवध का विलीनीकरण, लॉर्ड डफरिन भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना, Lord William Bentinck charter act अठारह सौ तैंतीस का पारित होना, लॉर्ड लिटन प्रथम आंग्ल अफगान युद्ध का प्रारंभ होना। तो यहाँ पर आपका क्वेश्चन है सुमेलित नहीं है। तो देखिए, लॉर्ड डलहौजी के समय में अवध का विलीनीकरण हुआ था, ये सही है। लॉर्ड डफरिन भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना, ये भी सही है। Lord William Bentinck charter act अठारह सौ तैंतीस पारित होना, ये भी सही है। लॉर्ड लिटन के समय नहीं हुआ था, ये लॉर्ड ऑकलैंड के समय हुआ था। किसके समय हुआ था? ऑकलैंड के समय में। ऑकलैंड के समय में ही प्रथम आंग्ल अफगान का युद्ध प्रारंभ हुआ था, इसलिए यानी कि डी ऑप्शन गलत है, बाकी ये तीनों सही है। लेकिन यहाँ पूछ रहा सुमेलित नहीं है, सुमेलित कौन नहीं है? ये डी ऑप्शन, तो इसलिए हमारा डी ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, आज का वीडियो कैसा लगा है? वीडियो लाइक कीजिए तथा दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। कल फिर मिलते हैं बीस क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।